Uttar Pradesh के मुरादाबाद में Kundarki विधानसभा सीट पर चुनाव होना है। तेरह नवंबर को चुनाव की घोषणा हो चुकी है और तेईस नवंबर को चुनाव के नतीजे आएंगे। सभी पार्टियों ने अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। Kundarki विधानसभा सीट पर सीधे सीधे samajwadiparty और भाजपा के बीच टक्कर दिखाई दे रही है, जो कि पिछले तीन दशक से चलती आ रही है। इस बार अगर वोट का पोलराइजेशन होता है तो इकतीस साल का भाजपा का सूखा खत्म हो सकता है। भाजपा प्रत्याशी रामवीर ठाकुर के नामांकन से पहले अंबेडकर पार्क में भाजपा समर्थन एकत्रित हुए, जहां भारी तादाद में ठाकुर और मुस्लिम समाज के लोग मौजूद रहे। इस बार ठाकुर के साथ साथ मुस्लिम समाज के लोग भी भाजपा के साथ हैं, जिसके चलते इकतीस साल का भाजपा का Kundarki की सीट पर जीत का सूखा खत्म होगा। सपा ने यहां से हाजी मोहम्मद रिजवान को प्रत्याशी बनाया है। मालूम हो कि इस साल दो हज़ार दो से इस सीट पर सपा का कब्जा है। सत्तर वर्षीय हाजी मोहम्मद रिजवान का राजनैतिक अनुभव करीब चालीस साल का है और चुनाव में जीत की शुरुआत इनकी दो हज़ार दो के से हुई थी। पहली बार दो हज़ार दो में वह Kundarki सीट से चुनाव जीते थे। इसके बाद दो हज़ार सात में baspa के हाजी अकबर से वह चुनाव हार गए थे, लेकिन वापसी करते हुए दो हज़ार बारह और दो हज़ार सत्रह में haji rizwan ने इस सीट पर लगातार दो बार जीत दर्ज की। हालांकि ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि किस बिरादरी का वोट किस पार्टी के साथ है।